Hello friends, welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो आज हम बनाने वाले हैं आलू के पराठे। वैसे तो आलू के पराठे हर कोई अपने अपने तरीके से बनाते हैं। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं कौन से वो ट्रिक्स है जो फॉलो करती हूँ जिस वजह से आलू के पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। आलू के पराठे के चारों तरफ आलू रहते हैं बराबर से, ऐसा नहीं होता कि बीच में आलू रहते हैं और कोनों में नहीं रहते हैं, इस तरह का प्रॉब्लम नहीं होता। और साथ ही साथ पराठे बहुत ही अच्छे से फूलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलो। तो मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं। उबले हुए आलू को मैं इस तरह से कद्दूकस कर लेती हूँ। आप चाहो तो किसी भी चीज़ से उसको मैश कर सकते हो, आप हाथ से भी मैश कर सकते हो, लेकिन हाथ से मैश करने से क्या होता है ना, एक थोड़े छोटे लम्स रह जाते हैं, आलू के गट्ठे जैसे बोलते हैं ना, नट्स, वो रह जाते हैं। लेकिन कद्दूकस करने से क्या होता है ना, आलू अच्छे से मैश हो जाते हैं, बिल्कुल भी उसमें बबल या टुकड़े छोटे छोटे वो बचते नहीं हैं। बहुत ही अच्छे से स्मूथ सा एक मैश हमें मिल जाता है। तो ये एक पहली ट्रिक है जिस वजह से कि आलू के जब बेलेंगे ना पराठे तो फटते नहीं हैं, बहुत ही अच्छे से बराबर से फैल जाते हैं। फिर क्या करेंगे, हम बनाएंगे मसाला। तो यहाँ पे भी दो चीज़ होते हैं कि कई लोग क्या करता है ना, आलू के उबले हुए आलू में सारे फ्लेवर्स ऐड कर देते हैं, उसको ऐसे ही भर देते हैं। लेकिन मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है आलू को अच्छे से फ्राई कर देना। उससे प्याज में जो फ्राई होता है और थोड़े से मसाले होते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा सूखी मिर्च और अदरक लहसुन का कूटा हुआ डाल के उसको फ्राई कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बहुत सारा प्याज। प्याज को बहुत ही बारीक कटा गया है, इसको बहुत ही अच्छे से हमें फ्राई करना है। उसके बाद हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। अच्छा, आलू मसाला बनाने से एक फ़ायदा क्या होता है ना, आलू में थोड़े से उबले हुए आलू में जो पानी होता है ना, तो वो भी जब हम मसाला बनाते हैं वो अच्छे से ड्राई हो जाता है। इस वजह से क्या होता है ना, मसाला जितना सूखा बनेगा आपके पराठे उतने ही अच्छे बनेंगे और अंदर से बहुत ही अच्छे से फूलेंगे। तो इस वजह से आलू को अगर फ्राई कर लें तो बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे बेसिक मसाले मैं ऐड कर रही हूँ, टमाटर के साथ नमक, हल्दी, थोड़े से लाल मिर्च पाउडर और थोड़े से मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आमचूर के पाउडर और थोड़ा सा मैं गरम मसाला। बस इतने ही मसाले मैं ऐड करने वाली हूँ, ज़्यादा मसाला नहीं ऐड कर रही हूँ। और उसको अच्छे से आलू डाल के फ्राई कर लेना है। तो ये करीबन पाँच से सात मिनट तक इसको मैं मीडियम फ्लेम में कंटिन्यूसली चला रही हूँ, ताकि आलू में जितने भी मॉइस्चर हैं, जितने भी पानी है वो अच्छे से सूख जाए और मसाले के साथ बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाए। ये होती है दूसरी ट्रिक, ताकि आपके आलू में जो भी मॉइस्चर है वो अच्छे से ड्राई हो जाए और बहुत ही अच्छा से स्मूथ सा पेस्ट और बहुत ही स्मूथ सा एक मसाला बन जाए, जिस वजह से ना आपको पराठे बनाते टाइम बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
देखिए मसालों को मैं धीरे धीरे मीडियम फ्लेम में पका रही हूँ, वो कढ़ाई में चिपक भी रहा है तो इसलिए क्या हो रहा है ना, मॉइस्चर ड्राई हो रहे हैं धीरे धीरे सूख रहा है। तो हमारी मसाला बनके तैयार हो चुका है और मैंने यहाँ पे ना आटा पहले से गूंद के रखा हुआ है। तो उसको और थोड़ा सा स्मूथ करेंगे और छोटी सी एक लोई लेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है। और aluparatha में और एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, पराठे को ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं करना चाहिए। छोटे छोटे साइज़ में और थोड़े से मोटे हों तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आलू क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे करीबन दो से ढाई चम्मच के करीब मसाला भर रही हूँ और उसको अच्छे से कोनों से उठाते हुए उसको सील कर देना है। अगर आपको पहले बना रहे हो दिक्कत हो रही है तो थोड़ा सा बड़ा लोई ले सकते हो, थोड़े से आलू भर के आप स्टार्ट कर सकते हो बनाना, धीरे धीरे आपकी आदत हो जाएगी। तो इस तरह से उसको बना लेना है। फिर आपको अच्छे से उस पेठे को आट सूखे आटे में लगा के हल्के हाथ से इसको घुमाते हुए थोड़ा सा बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है। आप ध्यान से देखोगे तो देखिए आलू जिस मैश करने की वजह से ना उसमें थोड़े से भी लम्स नहीं थे, जिस वजह से paratha बिल्कुल भी नहीं फटे हैं। बहुत ही आसानी से आ, ये बेला जा रहा है, बिल्कुल भी फट नहीं रहा है, आलू नहीं दिख रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो अगर आलू को आप कद्दूकस करके उसको मैश करोगे ना तो इसी तरह से आपको स्मूथ कंसिस्टेंसी मिल जाएगी बैटर की, तो बहुत ही बढ़िया होती है। फिर इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना और घी या तेल जो भी आपको लगाना है वो लगा सकते हो। गारंटी है पराठे आपके ज़रूर फूलेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके एक भी पराठे नहीं फूलेंगे। तो देखिए पराठे बहुत ही अच्छे से फूल रहे हैं। इसी तरह से मैं एक करके एक एक करके सारे पराठे निकाल रही हूँ। सारे पराठे फूल चुके हैं, एक भी ऐसा नहीं है जो नहीं फूला हो। कुछ थोड़े से टिप्स और ट्रिक्स होते हैं जिसे हमें फॉलो करनी चाहिए, जिस वजह से हमारे पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो देखिए पराठे बहुत ही अच्छे से फूल रहे हैं, देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छे फूलते हैं। हाँ, एक तरफ से वो फटेंगे ही, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा फूल जाएंगे तो वो अपना जो गैस होता है रिलीज़ कर ही देगा। तो इस वजह इस तरह से आप पराठे को बनाइए, बहुत ही बढ़िया बनेगी। एक भी paratha आपका चपटा नहीं बनेगा, सारे पराठे आपके बहुत ही अच्छे से फूल जाएंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को subscribe करते रहिए। और चैनल में बहुत सारे वीडियोज़ हैं, उसको भी आप देख सकते हो। तो पराठे को एंजॉय करिए, बारिश का मौसम है, साथ ही साथ अचार ले लीजिए। और मैंने यहाँ पे क्या किया है ना, जो मसाला मैंने बनाया था उसी को भी थोड़ा सा मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, बहुत ही बढ़िया लग रहे थे। Thank you for watching this video, bye bye.